नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है वैम्पायर हब डॉट कॉम के ऑफिशियल youtube चैनल पे और मैं हूं आपका दोस्त अनुराग।
दोस्तों कैसे हो? फाइनली हम आ गए एक नए वीडियो के साथ। इसमें हम बात करेंगे टोटल तीन वैकेंसीज के बारे में। तीनों वैकेंसीज banking सेक्टर से ही है और जो सबसे लेटेस्ट vacancy आई है banking सेक्टर में वो आई है Bank of Baroda के डिपार्टमेंट से। यहाँ पर सीधी भर्ती हो रही है, मतलब कोई exam नहीं होगा और इसके लिए ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं। सुपरवाइजर की भर्ती है और यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस बिल्कुल फ्री है। मेल व फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं पूरे भारत से। ऑल इंडिया vacancy है। हम जानेंगे इसके कंप्लीट डिटेल और आपको बताएंगे कि इसका फॉर्म कैसे भरना है। लेकिन सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों आप इस नंबर को सेव कर लीजिए क्योंकि इस vacancy को अप्लाई करने का लिंक आपको मिलेगा व्हाट्सएप पे। तो आप इस नंबर पे हमें एक मैसेज कर देना, हम आपको व्हाट्सएप पे इसका अप्लाई लिंक सेंड कर देंगे। अब चलिए हम जानते हैं इस vacancy की कंप्लीट डिटेल और आपको बताते हैं कि इसका फॉर्म कैसे भरना है। दोस्तों यहाँ पर रिक्रूटिंग बॉडी है Bank of Baroda यानी कि बीओबी और एप्लीकेशन मोड यहाँ पर ऑफलाइन है। इसके लिए कौन अप्लाई करेंगे तो इस vacancy के लिए पूरे भारत से उम्मीदवार अप्लाई कर सकते हैं। आप चाहे किसी भी राज्य में रहते हो आप इस vacancy के लिए फॉर्म भर सकते हो और इसको अप्लाई करने का डेट है पंद्रह जुलाई से लेकर इकतीस जुलाई के बीच में। अगर हम बात करते हैं vacancy डिटेल की तो यहाँ पर पोस्ट है बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट सुपरवाइजर के और टोटल vacancy है 49। एडुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो इस vacancy के लिए रिटायर्ड पर्सन भी अप्लाई करेंगे और फ्रेशर भी अप्लाई करेंगे। रिटायर्ड पर्सन के लिए आयु सीमा रहेगी मैक्सिमम पैंसठ साल, वहीं फ्रेशर के लिए आयु सीमा रहेगी 21 से 45 साल। रिटायर्ड पर्सन आपको जो भी है वो अप्लाई कर सकते हैं, वहीं फ्रेशर कौन अप्लाई करेंगे तो जो भी ग्रेजुएट कंप्यूटर नॉलेज के साथ हैं वो लोग इस vacancy के लिए अप्लाई कर सकते हैं या फिर MSc, IT, B IT, MCA, BBA, MBA वाले अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन यहाँ पर बेस्ड है इंटरव्यू पे, सीधी भर्ती होगी, कोई exam नहीं होगा और एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर बिल्कुल फ्री है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आज कुछ क्वेश्चन है। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? आपके ऑप्शंस हैं स्वामी विवेकानंद, रामकृष्ण परमहंस, दयानंद सरस्वती या फिर भारत सरकार। अपनी जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दें। चलिए जानते हैं इसके और भी डिटेल्स। दोस्तों अगर हम बात करें इसके पे स्केल सैलरी की तो सैलरी यहाँ पर मिलती है कैटेगरी ए के लिए फिक्स कंपोनेंट मिलता है पंद्रह हज़ार रुपये का, वहीं वेरिएबल कंपोनेंट मिलता है दस हज़ार रुपये का। कैटेगरी बी के लिए मिलता है फिक्स कंपोनेंट बारह हज़ार रुपये का, वहीं वेरिएबल कंपोनेंट मिलता है आठ हज़ार रुपये का। जॉब लोकेशन रहेगी यहाँ पर Gujarat, union territory of Dadra and Nagar Haveli, Daman and Diu. और इसके लिए अप्लाई कैसे करना है तो सबसे पहले आपको व्हाट्सएप पे दिए गए लिंक पे क्लिक करके इस वेबसाइट पे आना है। उसके बाद आपको इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को पढ़ना है। उसके बाद आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करना है, अच्छे से फिलअप करना है और इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में दिए गए एड्रेस पे सेंड करना है। वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।